जय हिंद, BajrangiStudyPoint में आप सभी का स्वागत है। साथियों, UP BEd counselling 2024 से जुड़ी एक नोटिस आ चुकी है जो कि बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी की तरफ से है। आप यहां पर इस नोटिस को देख सकते हैं। तो इसमें बीयू ने काउंसिलिंग की नई तारीख को बताया है। हालांकि बीयू ने इससे पहले 5 अगस्त को बताया था कि काउंसिलिंग शुरू हो जाएगी, लेकिन प्रशासन से अनुमति न मिलने के कारण बीयू दिए गए समय पे काउंसिलिंग नहीं करा पाया। इसीलिए अब बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी की तरफ से एक नई नोटिस आ गई है जिसमें उन्होंने बताया है कि काउंसिलिंग की नई तारीख क्या है और ये भी जानेंगे हम लोग कि काउंसिलिंग इस बार कब तक चलेगी और कितने फेजेज में या कितने स्टेज में काउंसिलिंग की जाएगी। तो इन सब की बात करने वाले हैं हम लोग। बाकी आप लोग अगर चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि यूपी बीएड से जुड़ी कोई भी अपडेट आए तो आप सब तक तुरंत वीडियो के माध्यम से साझा कर दी जाए। तो चलिए बात करते हैं कि नोटिस क्या है। देखिए, नोटिस में ये है कि बीएड की 13 से हो सकती है काउंसिलिंग, यानी 13 अगस्त से आप सभी की काउंसिलिंग शुरू हो सकती है। आइए हम लोग इस नोटिस को अच्छे से पढ़ लें। लिखा है, प्रदेश भर में बीएड की काउंसिलिंग 13 अगस्त से हो सकती है, यानी जो नई डेट है वह 13 अगस्त बताई जा रही है। इसके लिए बुंदेलखंड विश्वविद्यालय ने शासन को प्रस्ताव भेजा है, यानी इसके लिए कि 13 से काउंसिलिंग होगी, इसके लिए यूनिवर्सिटी ने प्रशासन को अपना प्रस्ताव भेज दिया है और काउंसिलिंग अक्टूबर के प्रथम सप्ताह तक 3 चरण में होगी। तो देखिए, सबसे पहली बात यह है कि काउंसिलिंग 3 स्टेजेस में होगी, जैसे हर बार होती थी, यानी फर्स्ट स्टेज पहला चरण, दूसरा चरण और तीसरा चरण। तो हर बार की तरह 3 स्टेजेस में ही होगी। और उसके बाद यहाँ पर बताया गया कि अक्टूबर के प्रथम सप्ताह तक काउंसिलिंग आपकी चलने वाली है। तो यानी अगर 13 तारीख से शुरू हो जाएगी तो आपका पूरा अगस्त चला जाएगा, पूरा यानी अगस्त चला जाएगा और पूरा सितंबर भी चला जाएगा। तो यानी 2 महीने यहाँ पर आपकी काउंसिलिंग चलने वाली है। और आगे क्या कहा गया कि बीयू ने शिक्षा सत्र 2024-25 की राज्य स्तरीय संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा कराई थी, यानी इस बार जो बीएड प्रवेश परीक्षा कराई थी वो बीयू ने कराई थी, पूरी जिम्मेदारी बीयू की थी। और इसके लिए जो आवेदन आए थे वो 2,23,000 आवेदन आए थे और उसमें से 1,93,000 लोगों ने पेपर दिया था और इन्हीं 1,93,000 विद्यार्थियों को रैंक जारी हुई थी। तो आप लोग अपने हिसाब से अपनी रैंक जान सकते हैं, वैसे जानते ही होंगे। और जो सबसे लास्ट रैंक होगी वो 1,93,062 होगी, क्योंकि इसके बाद तो कोई अभ्यर्थी है ही नहीं। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात यह होगी कि इस बार मतलब कितने बच्चों को बुलाया जाएगा। जैसे पहले होता था तो पहले लगभग 4 लाख के आसपास विद्यार्थी होते थे, तब जाके या 3.5 लाख के आसपास, अ, विद्यार्थी होते थे, तब जाके उनका 3 स्टेजेस में काउंसिलिंग कंप्लीट कराई जाती थी। लेकिन इस बार लगभग 2 लाख भी नहीं है कंप्लीट। तो इसमें यह देखना होगा कि पहले कितने स्टूडेंट्स को बुलाया जाता है। जैसे हर बार होता था कि पहले राउंड में 1 से 75,000 तक जिनकी रैंक है उनको बुलाया जाता था, और दूसरे वाले में 75,000 से 2 लाख तक बुलाया जाता था, 75,000 से 2 लाख तक वालों को बुलाया जाता था। और इस बार चूंकि 2 लाख ही लोग हैं तो ये देखना होगा कि क्या ये लोग 3 स्टेज में कैसे डिवाइड करेंगे। हो सकता है पहले में 1 से 50,000 को बुला लें।
दूसरे में पचास हज़ार से डेढ़ लाख तक को बुला लें और तीसरे में डेढ़ लाख से ऊपर जितने भी लोग हैं उनको बुला लिया जाएगा। तो जैसे ही काउंसिलिंग का कोई शेड्यूल आता है, आज सब तक तुरंत वीडियो के माध्यम से साझा कर दिया जाएगा। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि बी एड से जुड़ी कोई भी अपडेट आए आप सब तक तुरंत पहुंच जाए। और देखने वाली बात यही होगी कि काउंसिलिंग का शेड्यूल कब आता है और कैसा होता है इस बार का शेड्यूल। तो जैसे ही शेड्यूल आएगा आप सब तक तुरंत भेज दिया जाएगा। इसके लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम है BajrangiStudypoint नाम से, आप डिस्क्रिप्शन से जाकर कनेक्ट हो सकते हैं या मैं कमेंट में अपना टेलीग्राम का लिंक पिन कर दूंगा, आप वहां से भी कनेक्ट हो सकते हैं। और बाकी आप लोग ये मान के चलिए कि 13 अगस्त से आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी और अगर इसमें भी कोई बदलाव आता है तो आप सब तक सूचित कर दिया जाएगा। और अब इसके बाद उम्मीद है कि शेड्यूल जारी कर दिया जाए कि काउंसिलिंग का शेड्यूल क्या रहने वाला है। और बाकी जानकारी यही थी कि काउंसिलिंग की नई तारीख आ गई है जो कि 13 अगस्त है और उम्मीद है कि 13 अगस्त से काउंसिलिंग शुरू हो जाए। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।